मित्रों जय माता दी। आप देख रहे हैं Dharma Shiksha. Dharma Shiksha में हर रोज की तरह एक बार फिर से मैं हाजिर हूं आज का संपूर्ण राशिफल लेकर। यह संपूर्ण राशिफल है शुक्रवार यानी कि 29 अप्रैल 2022 का। अगर आज के पंचांग की बात करें तो आज है विक्रम संवत दो हजार उनासी वैशाख मास कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि, जो कि आज रात्रि के बारह बजकर तैंतीस मिनट तक रहने वाला है। तदुपरांत फिर अमावस्या तिथि आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र आज का रेवती रहने वाला है। रेवती नक्षत्र आज शाम के छह बजकर चालीस मिनट तक रहने वाला है। तदुपरांत फिर अश्विनी नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। व्रत त्योहार में आज है महाशिवरात्रि का व्रत, साथ ही पंचक की समाप्ति होगी आज शाम के छह बजकर उनतालीस मिनट पर। मित्रों अगर आपको आज का पंचांग और भी विस्तार जानना है, एक एक मुहूर्तों का जानना है, तो डिस्क्रिप्शन में आज के पंचांग का लिंक दिया हुआ है, वहां जाकर आप आज का पंचांग विस्तार पूर्वक जान सकते हैं, एक एक मुहूर्तों के बारे में जान सकते हैं। आज के संपूर्ण राशिफल के वीडियो में हम जानने वाले हैं कुल 12 राशियों का आज का राशिफल। साथ ही हम जानेंगे आज का शुभ समय, अशुभ समय, दिशाशूल, शुभ खाद्य, राशि अनुसार क्या खाद्य पदार्थ आपके लिए शुभ रहेगा, राशि अनुसार कौन सा रंग शुभ रहने वाला है और राशि अनुसार कौन सा लकी नंबर आपके लिए रहने वाला है। तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिए ताकि आपको संपूर्ण राशिफल की जानकारी हो पाए। राशिफल का वीडियो पसंद आए, जानकारी अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, कमेंट बॉक्स में जय माता दी तो जरूर लिखें। मित्रों आज के 12 राशि का राशिफल आपको बताना आरंभ करूं उससे पहले आइए एक नजर डालें आज के ग्रहों की स्थिति पर, क्योंकि ग्रहों की स्थिति पर ही पूरा का पूरा राशिफल निर्भर करता है। आज राहु सूर्य के साथ मेष राशि में, बुध वृष राशि में, केतु तुला राशि में, शनि मकर राशि में, मंगल कुंभ राशि में, चंद्रमा शुक्र और गुरु तीनों एक साथ मीन राशि में विराजित है। मीन राशि में चंद्रमा आज शाम के छह बजकर उनतालीस मिनट तक रहेंगे, तदुपरांत चंद्रमा का मेष राशि में प्रवेश हो जाएगा। तो इन्हीं सभी ग्रहों का मिलाद हाल आज के राशिफल में हम जानेंगे। तो आइए बात करेंगे पहली राशि मेष राशि की। मेष राशि में चंद्रमा दूसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज किसी धार्मिक यात्रा पर जाने के आपके योग बन सकते हैं। आपकी कोई महत्वाकांक्षा आज पूरी हो सकती है। आज पूरे दिन आप अपने कार्य में व्यस्त रहेंगे। किसी फालतू के काम के कारण भी आपका समय बर्बाद हो सकता है, तो इस बात का ध्यान रखें और अपना समय अपने कार्य क्षेत्र में ही लगावें। आज आपके लिए अनुकूल स्थिति बनी रहेगी। आज आप अपने मन की करने की कोशिश भी करेंगे। व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार में जोखिम लेने से आपको बचना होगा। किसी को अगर आपने पैसे उधार दे रखे हैं तो वहां से पैसे आपको मिल सकते हैं। जो जातक दलाली का काम करते हैं उन्हें आज नुकसान हो सकता है। आज आपका खर्च आपका आय से अधिक हो सकता है। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन मध्यम रहने वाला है। मेहनत से कम आपको सफलता की प्राप्ति होगी, फिर भी मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिल्कुल न रखें।
स्वास्थ्य की बात करें तो किसी पुराने रोग से छुटकारा मिल सकता है, स्वास्थ्य आपका अच्छा रहेगा। फिर भी अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें, मौसमी बीमारियों से तो बिल्कुल बचें। प्रेम संबंध की बात करें तो आज अपने जीवन साथी के व्यवहार से सावधान रहें, अचानक से कोई प्रतिक्रिया ना दें, रिश्तों में से खटास उत्पन्न हो सकती है। आज के दिन अरहर की दाल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग गुलाबी रंग, लकी नंबर तीन रहने वाला है। बात करेंगे वृष राशि की। वृष राशि में चंद्रमा तीसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपके आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी। ऑफिस के कुछ महत्वपूर्ण कार्य आज आपको करने पड़ सकते हैं। आज अगर आप अच्छी योजना बनाकर कड़ी मेहनत करेंगे तो आपको सफलता की प्राप्ति होगी। धैर्य रखें, दिन भर आपका मन खुश रहेगा। संतान की तरफ से कुछ अच्छी खबर मिलेगी। अगर आप संतान के साथ कोई धार्मिक कार्य करते हैं तो उसमें आपको सफलता मिलेगी। व्यापार और धन की बात करें तो आय के स्रोतों में बढ़ोतरी होगी। नौकरी में भी तरक्की हो सकती है, लेकिन साथ ही ऑफिस में वाद विवाद की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। वस्त्रों के खरीद में आपके पैसे भी खर्च हो सकते हैं, लेकिन अगर कुल मिलाकर देखा जाए तो परिवार में खुशहाली का वातावरण ही बना रहेगा। विद्यार्थी की बात करें, जो तक मेडिकल के विद्यार्थी हैं उनके लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है, उनको सफलता मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है, फिर भी अपने स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखें। प्रेम संबंध की बात करें तो अपने जीवन साथी की भावनाओं का ख्याल रखें। आज आपके जीवन साथी ज्यादा भावुक हो सकते हैं। आज के लोहे के बर्तन में खाना पकाते हैं, खाना खाते हैं तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग पीला रंग, लकी नंबर सात रहने वाला है। बात करेंगे मिथुन राशि की। मिथुन राशि में चंद्रमा चौथे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपके सोचे हुए कार्य पूर्ण हो सकते हैं। साथ ही आपके कोई परिजन आपसे नाराज भी हो सकते हैं। आज वाहन चलाते समय सावधानी पूर्वक चलाएं, दुर्घटना हो सकती है। आज आपकी भावनाएं आप पर हावी भी हो सकती है, जिससे आपके काम बिगड़ सकते हैं। आज अपनी भावनाओं पर नियंत्रण रखें। नए वाहन खरीदने का मन आपका हो सकता है। मकान भूमि का सुख भी मिल सकता है। जो जातक खेलकूद से संबंध रखते हैं उन्हें सफलता मिल सकती है। महिला जातकों के लिए आज का दिन उन्नति का अच्छा अवसर बनेगा। व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार के लिए आज के दिन सामान्य रहने वाला है। निवेश करेंगे तो फायदे में रहेंगे। पैतृक संपत्ति मिलने के योग भी बन रहे हैं। महिला जातकों के आय में वृद्धि भी होगी। विद्यार्थी की बात करें, जो तक मेडिकल के विद्यार्थी हैं उनके लिए आज का समय अच्छा रहने वाला, सफलता उनको मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपके सिर में दर्द रह सकता है, लेकिन कुल मिलाकर आपका स्वास्थ्य बढ़िया ही रहेगा। प्रेम संबंध की बात करें तो आप अपने जीवन साथी के साथ कहीं घूमने जाने का प्रोग्राम आपका बन सकता है और यह आपके प्रेम संबंध के लिए अच्छा भी रहेगा। आज के दिन तला हुआ भोजन कुछ करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग गहरा पीला रंग, लकी नंबर सात रहने वाला है। बात करेंगे कर्क राशि की। कर्क राशि में चंद्रमा पांचवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आप घर तथा ऑफिस दोनों की जिम्मेदारियां अच्छे से निभा पाएंगे। आपका आत्मविश्वास भी बढ़ेगा। आज आपका ज्यादातर समय आपके शुभ चिंतकों के साथ बीतेगा। किसी से कुछ उपहार की प्राप्ति आपको हो सकती है। कहीं यात्रा पर जाने के योग भी बन सकते हैं। किसी पर भी अपनी बातें थोपने की कोशिश ना करें, यहां से आपको नुकसान हो सकता है।
व्यापार और धन की बात करें तो आज आपको व्यापार में कड़ी प्रतियोगिता का सामना करना पड़ सकता है। बड़े निवेश करने से बचें। जो तक नौकरी करते हैं उनके लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। नौकरी में परिवर्तन की संभावना भी बन सकती है। उच्च पद की प्राप्ति आपको हो सकती है। आपके आय में वृद्धि भी होगी। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन सामान्य रहने वाला है। मेहनत करें, सफलता की प्राप्ति होगी। स्वास्थ्य की बात करें पेट से संबंधित कुछ दिक्कत का सामना आपको करना पड़ सकता है। आज मसालेदार खाने और बाहर के खाने से बचें, इससे आपका स्वास्थ्य खराब हो सकता है। प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। जीवन साथी का सहयोग और प्यार आपको मिलेगा। जीवन साथी के सहयोग से आपके काम भी बनेंगे। आज के दिन अरहर की दाल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग गहरा हरा रंग, लकी नंबर छह रहने वाला है। बात करेंगे सिंह राशि की। सिंह राशि में चंद्रमा छठे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपके कोई राज सार्वजनिक हो सकते हैं, तो सचेत रहें। आज किसी पर आक्रामक होने के बजाय शांति से काम लें। आपके दोस्तों का सहयोग आपको प्राप्त होगा। परिश्रम ज्यादा करना पड़ सकता है। आज वाहन चलाते समय भी सावधानी बरतें। व्यापार और धन की बात करें तो आज आपकी आर्थिक स्थिति सुदृढ़ होगी। बच्चों से जुड़े मामले में पॉजिटिव रहेंगे तो आपको फायदा होगा। व्यापार में आपकी स्थिति अच्छी बनी रहेगी। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों को आज सफलता प्राप्त करने के लिए ज्यादा मेहनत करना पड़ेगा। जो विद्यार्थी कॉमर्स के फील्ड के हैं उन्हें ज्यादा मेहनत करने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य की बात करें तो महिला जातकों को अपने स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहना होगा। अपने जीवन साथी के स्वास्थ्य का भी आपको ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि उनका स्वास्थ्य थोड़ा डगमगा सकता है। प्रेम संबंध की बात करें तो आज अपने जीवन साथी को समय दे पाएंगे। जीवन साथी के साथ कहीं घूमने जाने का प्रोग्राम आपका बन सकता है और यह आपके प्रेम संबंध के लिए अच्छा भी रहेगा। आज के दिन मसूर की दाल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग हल्का पीला रंग, लकी नंबर आठ रहने वाला है। बात करेंगे कन्या राशि की। कन्या राशि में चंद्रमा सातवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आप अपने कामों में व्यस्त रहेंगे। आज आप पर काम का लोड ज्यादा रह सकता है। आज अपने क्रोध पर भी नियंत्रण रखें, यह क्रोध आपको हानि करा सकता है। बेरोजगार जातकों को किसी मित्र के सहयोग से आज नौकरी लग सकती है। परिवार की विशेष चिंता का समाधान संभव है। सरकारी कार्यों से आपको सफलता मिलेगी। व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार में नई योजना बन सकती है, जिससे आपको फायदा होगा। आज आप लेन देन में सावधानी बरतें। निवेश अगर करना भी है तो किसी अनुभवी लोगों की सलाह से ही करें। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों का मन पढ़ाई में कम लगेगा। कुछ विद्यार्थी आज अपने परीक्षा परिणाम से असहमत भी रह सकते हैं। स्वास्थ्य की बात करें, सांस से संबंधित कुछ परेशानी रह सकती है। अपने स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखें। प्रेम संबंध की बात करें तो आज जीवन साथी से अनबन की संभावना बन रही है, तो अपने आप पर नियंत्रण रखें, संबंध अच्छे बना के रखें। आज के चांदी के बर्तन में खीर खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग गुलाबी रंग, लकी नंबर दो रहने वाला है।
बात करेंगे तुला राशि की। तुला राशि में चंद्रमा आठवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप बात करने की आपकी कला से आपके रुके हुए और बिगड़े हुए काम आज बन सकते हैं। सीधी बात कहेंगे तो आपको फायदा होगा। नए कामकाज की प्लानिंग हो सकती है। आज की अगर किसी दस्तावेज पर हस्ताक्षर करते हैं तो सोच समझकर ही करें। परिवार या फिर पैसे से जुड़ी हुई परेशानियां आ सकती है। मन में घबराहट भी रह सकता है। विवादों से बचना चाहिए आपको। व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार में उतार चढ़ाव आ सकता है। खर्च में आपकी बढ़ोतरी हो सकती है। पैसे की दिक्कत भी बनी रह सकती है। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज कुछ सीखने का अच्छा अवसर बनेगा। वाणिज्य के विद्यार्थियों के लिए सफलता के योग भी बनेंगे। स्वास्थ्य की बात करें तो मानसिक अशांति बनी रह सकती है। किसी प्रकार की चिंता भी रह सकती है आपको। थकान और आलस्य भी बना रहेगा। प्रेम संबंध की बात करें तो आज जीवन साथी के साथ आपका दिन अच्छा बीतेगा। जीवन साथी से सम्मान और प्यार की प्राप्ति आपको होगी। आज की अगर मूंग की दाल अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे आप तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग पीला रंग, लकी नंबर बारह रहने वाला है। बात करेंगे वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि में चंद्रमा नौवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपकी जिम्मेदारियां बढ़ सकती है और आप इस बढ़ी हुई जिम्मेदारी का निर्वाह भी अच्छे ढंग से कर पाएंगे। आसपास के लोग आपकी तारीफ भी करेंगे। मकान या काम करने के जगह के विषय में बदलाव का मन आपका हो सकता है। आपका आज पूजा पाठ में भी मन लगेगा। वाहन या जमीन खरीदने के योग भी बन सकते हैं। आज आप मानसिक शांति का अनुभव करेंगे। जो जातक कला के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं उनके लिए विदेश यात्रा के योग आज बन सकते हैं। व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार या नौकरी में आपको आज फायदा होगा। कहीं अगर आपने पैसे निवेश कर रखे हैं अपने तो वहां से फायदे आपको हो सकते हैं। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। कुछ अध्ययन करने का अवसर आपको प्राप्त होगा। जो विद्यार्थी इंजीनियरिंग के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं उन्हें ज्यादा मेहनत भी करना पड़ सकता है। स्वास्थ्य की बात करें, सांस से संबंधित कोई बीमारी या मौसमी रोग होने की संभावना बन रही है तो सावधान रहें। आज आपकी मानसिक शांति अस्थिर रह सकती है। किसी प्रकार की चिंता रह सकती है। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। जो जातक अविवाहित है उनके लिए विवाह के प्रस्ताव या विवाह के योग आज बन सकते हैं। आज के इनका चावल अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे आप तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग हरा रंग, लकी नंबर सात रहने वाला है। बात करेंगे धनु राशि की। धनु राशि में चंद्रमा दसवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपकी रहन सहन की स्थिति में सुधार हो सकता है। कुछ सामाजिक कार्य करने का अवसर आपको प्राप्त होगा। आज अपना काम जितनी विनम्रता से करेंगे उतना ही आपको फायदा होगा। वाणी पर अपने नियंत्रण रखें। किसी से भी वाद विवाद हो सकते हैं। आपके यहाँ किसी मेहमान का आगमन भी संभव है। आपके बच्चों का सहयोग भी आपको प्राप्त होगा। किसी महत्वपूर्ण व्यक्ति से आपकी आज मुलाकात हो सकती है। लंबी यात्रा करने से बचें। व्यापार और धन की बात करें तो आज आपकी आय में बढ़ोतरी होगी। खर्च भी आपके बढ़ेंगे। आपके बचाए हुए पैसों में कमी आ सकती है। विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों का थकान और आलस्य महसूस हो सकता है तो दोनों पर विजय प्राप्त करने की कोशिश करें, सफलता तभी मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। पेट से संबंधित छोटी मोटी बीमारियों से पीड़ित रह सकता है। गैस हो सकती है तो बाहर के खाने से बचें, इससे आपका स्वास्थ्य खराब हो सकता है।
प्रेम संबंध की बात करें तो आज अपने जीवन साथी के साथ ज़्यादा समय बिताएं, कहीं घूमने जाएं, इससे आपके संबंध बेहतर होंगे। आज के गेहूं से बनी हुई चीजें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग हल्का नीला रंग, लकी नंबर चार रहेगा। बात करेंगे मकर राशि की। मकर राशि में चंद्रमा आज ग्यारहवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप परिवार में लड़ाई झगड़े का माहौल बन सकता है, तो आपस में सामंजस्य बना के रखें। मित्रों का भरपूर सहयोग आपको प्राप्त होगा। आज अपने मन की बात किसी से शेयर ना करें। आज हो सकता है आपकी गतिविधियों पर कोई और भी नजर रख रहा हो, तो सावधान रहें। अपनी हर रोज की आदतों से बचें। माता पिता का आज आपको भरपूर सहयोग भी प्राप्त होगा। बात करेंगे व्यापार और धन की। नौकरी करने वाले लोगों के लिए आज के दिन सामान्य रहने वाला है। व्यापारियों को व्यापार में लाभ मिलेगा। आपका आर्थिक बजट आज थोड़ा डगमगा सकता है, तो अपने खर्चों पर नियंत्रण रखें। आज आपके खर्चे ज्यादा हो सकते हैं। विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों का मन पढ़ाई में लगेगा। जो विद्यार्थी मेहनत करेंगे उन्हें सफलता की प्राप्ति भी होगी। स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है। सुबह सुबह अंकुरित अनाज खाएं, इससे आपका पेट साफ रहेगा और आप स्वस्थ भी रहेंगे। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन मिलाजुला रहने वाला है। जीवन साथी से कुछ वाद विवाद हो सकते हैं, तो आज के दिन थोड़ा संभल कर बोलें, मधुर वाणी बोलें, विवादों से भी बचें। आज के दिन चांदी के बर्तन में खीर खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग हल्का पीला रंग, लकी नंबर चार रहने वाला है। बात करेंगे कुंभ राशि की। कुंभ राशि में चंद्रमा बारहवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज के दिन आप अपने करियर में बदलाव करने का विचार कर सकते हैं। आज का बनाया हुआ योजना आपको आने वाले दिनों में सफलता की प्राप्ति करा सकता है। जो तक मकान या भूमि खरीदने का प्रयास कर रहे हैं उनकी खोज आज पूरी हो सकती है। आज पूरे दिन आप अपने पारिवारिक काम में व्यस्त भी रहेंगे। धार्मिक कार्य और पूजा पाठ में भी आपका मन लगेगा। कुछ समय का उपयोग आप पूजा पाठ के लिए भी कर सकते हैं। आज आपको मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा। व्यापार और धन की बात करें, कहीं पैसे निवेश करते समय आज के दिन थोड़ी सावधानी बरतने की आपको जरूरत है। तो कहीं भी अगर निवेश करना हो तो नियोजित ढंग से करें, बड़े बुजुर्गों के सलाह से करें। आज के इन खर्चों में आपकी बढ़ोतरी हो सकती है, जमा किए हुए पैसों में कमी आ सकती है, लेकिन आय के स्रोतों में बढ़ोतरी भी संभव है। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। विद्यार्थीगण अपने बीते हुए समय में जितना भी मेहनत किए होंगे उसका फल उनको मिल सकता है। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपका स्वास्थ्य अच्छा रहने वाला है, लेकिन आप अपने माता के स्वास्थ्य पर ध्यान देने की जरूरत है आपको, क्योंकि जहां तक मैं देख पा रहा हूं उनका स्वास्थ्य थोड़ा डगमगा सकता है, तो उनका ध्यान रखने की आवश्यकता है। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन मध्यम रहने वाला है। जीवन साथी के साथ कुछ हल्की नोकझोंक हो सकती है, लेकिन बाद में सब कुछ सामान्य भी हो जाएगा। आज के दिन चावल अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग पीला रंग, लकी नंबर आठ रहने वाला है। बात करेंगे मीन राशि की। मीन राशि में चंद्रमा प्रथम स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आप नौकरी करते हैं तो आपको अपने से बड़े अधिकारियों का सहयोग प्राप्त होगा। आज आप मधुर वाणी बोलिए, मीठा बोलिए, आपके सारे काम बनते रहेंगे। आज के दिन आप अपने पिता का भरपूर सहयोग भी प्राप्त कर पाएंगे, आपका मनोबल भी बना रहेगा।
आज आपको सलाह दी जाती है कि अपने भावनाओं को नियंत्रण में रखें, किसी से भी अपनी दिल की बात शेयर ना करें, खास करके ऐसी कोई बात जो आपको हानि पहुंचा सकता हो। व्यापार और धन की बात करें तो आर्थिक दृष्टि से आज के दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। आज नए व्यापार के लिए भी अच्छा दिन है। व्यापार में आपको लाभ होगा, आमदनी आपकी बढ़ेगी, बचत भी आपकी आज बढ़ेगी। आज आपको आय के नए स्रोत विकसित करने में भी सफलता मिल सकती है। नए वस्त्र और आभूषण खरीदने के योग भी बन रहे हैं। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन थोड़ा नकारात्मक रह सकता है। आपको आलस्य और निंद्रा आ सकती है, तो आलस्य और निंद्रा का त्याग कर इन दोनों पर विजय प्राप्त करें और अपने पढ़ाई पर ही ध्यान लगावें, सफलता इसी से मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें आज आपका स्वास्थ्य सामान्य रहेगा, लेकिन अपने पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रखें क्योंकि उनका स्वास्थ्य आज थोड़ा डगमगा सकता है। प्रेम संबंध की बात करें प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन किसी प्रकार की गलतफहमी दूर हो सकती है। दाम्पत्य जीवन भी आपका अच्छा रहेगा। आज के दिन मसूर की दाल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग महरून रंग, लकी नंबर छह रहेगा। तो मित्रों ये तो था आज का बारह राशि का राशिफल। अब जान लेते हैं आज का शुभ समय। आज का शुभ समय यानी कि गुलिक काल रहने वाला है सुबह के सात बजकर इक्कीस मिनट से लेकर नौ बजे तक। इस समय में कोई भी नया कार्य आरंभ करेंगे तो उसमें आपको सफलता लगेगी। आज का अशुभ समय यानी कि राहु काल रहने वाला है दिन के दस बजकर उनतालीस मिनट से लेकर बारह बजकर अट्ठारह मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य आरंभ करेंगे तो उसमें आपको असफलता लग सकती है। दिशाशूल पश्चिम दिशा में रहने वाला है। पश्चिम दिशा में किसी भी खास प्रयोजन से यात्रा ना करें, यहाँ पर आपको नुकसान हो सकता है। शुभ खाद्य आज का दही रहने वाला है। कहीं यात्रा करते समय कुछ नया कार्य करते समय थोड़ी दही खा के निकलेंगे तो आपके कार्य बनेंगे। तो मित्रों ये तो था आज का संपूर्ण राशिफल। कल के संपूर्ण राशिफल के लिए जुड़े रहें Dharma Shiksha के साथ और देखते रहिए Dharma Shiksha. जय माता दी।